हो सकता है, आप लोग सब्र रखिए, हर एक क्वेश्चन को देखिए, आपको हर एक क्वेश्चन समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है, यहाँ पर 140 का सबसे पहले हमें अभाज्य गुणनखंड करना है, ठीक है। चलिए करते हैं, तो देख लीजिए 140 को अगर हम लोग करेंगे तो ये दुका बड़म कट जाएगा, 70 होगा, फिर दुका बड़म कट जाएगा, 35 होगा, फिर ये हमारा पाँच का बड़म कट जाएगा, पाँच सत्तर पैंतीस होगा, और फिर सत्तर के सात होगा। यानी ये आया दो गुना दो गुना पाँच गुना सात। देखिए इस प्रकार का ऑप्शन कहीं पर भी है, जहां पर भी होगा वही हमारा सही होगा। ऑप्शन नंबर सी देखिए दो दो पाँच सात, ठीक है, दो दो पाँच सात, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर एक का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में यहाँ पर हमें दिया गया, देखिए यहाँ पर सिक्स क्यू प्लस फाइव दिया गया है, ठीक है। मान के चलिए कि क्वेश्चन में अगर हमें दिया रहता कि सिक्स क्यू प्लस फोर दिया रहता, इस प्रकार से अगर दिया रहता, ठीक है, तो देखिए अगर इस प्रकार से दिया रहता तो हम लोग यहाँ पर दो कॉमन ले सकते थे, दो कॉमन ले लेते क्योंकि दो का में छः भी है और चार भी है, तो यहाँ से ये दो कॉमन ले लेंगे तो कितना आएगा, द्वितीय छः आएगा और ये दो दूने चार हो जाएगा, कुछ इस प्रकार से। लेकिन यहाँ पर हमारा कॉमन नहीं आएगा, यहाँ पर हमारा कॉमन नहीं आएगा। और देखिए हम लोग सम और विषम में एक चीज जानते हैं, जो दो से पूरा पूरी कट जाता है उसको सम बोलते हैं, और जो दो से पूरा पूरी नहीं कटता है उसको विषम बोलते हैं। आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं है, जो दो से पूरा पूरी कट जाता है उसको सम बोलते हैं और जो दो से पूरा पूरी नहीं कटता है उसको विषम बोलते हैं। अब देखिए चलिए यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, दोनों को यहाँ पर काटने का कोशिश करते हैं, इसको भी दो से काटिए और इसको भी दो से काटिए, तो ये वाला जो रहेगा देखिए यहाँ पर दो दो कट गया, तो यहाँ पर क्या मिला, थ्री क्यू प्लस टू मिला, लेकिन ये हमारा नहीं कटेगा, ये हमारा नहीं कटेगा। इसका मतलब ये जो सिक्स क्यू प्लस फाइव है ये हमारा क्या है, विषम है, ये क्या है, विषम है, और ये हमारा कट गया, यानी सिक्स क्यू प्लस फोर जो है ये हमारे क्या है, सम है। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हमें क्वेश्चन में क्या दिया गया आप लोग देख लीजिए, तो क्वेश्चन में यहाँ पर हमें दिया गया सिक्स क्यू प्लस फाइव, तो सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में कभी भी रहेगा तो ये हमारा विषम होगा। क्या होगा, विषम होगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये दो से पूरा पूरी नहीं कट रहा है। अगर सिक्स क्यू प्लस फोर रहता तो ये हमारा पूरा पूरी कट जाता, क्योंकि तब ये सम हो जाता। बात क्लियर, बात समझ में आ रहा है। यहाँ पर ये पूरा पूरी नहीं कटा ना, इसीलिए विषम हुआ, ये पूरा पूरी कट गया इसीलिए सम हुआ। ये वाला क्वेश्चन में नहीं है, यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए बता दिया, केवल और केवल ये आपका क्वेश्चन में है। इसी प्रकार से मान के चलिए अगर आपको दे दिया जाए कि सिक्स क्यू प्लस सिक्स दे दिया जाए, तो यहाँ पर भी आप लोग यहाँ पर आराम से कॉमन ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर छह कॉमन मिल जाएगा, तो यहाँ पर क्यू प्लस वन आ जाएगा, फिर आप दो से भाग दीजिए तो दो के तो दो तीन छह कट जाएगा, यानी थ्री क्यू प्लस वन आ गया, तो ये भी हमारा सम हो गया। तो इस प्रकार से आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन दिया जाएगा। बात समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, आगे चलिए, आगे देखिए अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, यहाँ पर क्या है देखिए।
यहाँ पर five plus two root three, देखिए यहाँ पर ये जो रूट थ्री है, ये जो रूट थ्री है क्या है, ये रूट थ्री हमारा एक अपरिमेय संख्या है। ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। और एक कहावत आप लोग सुने होंगे कि चोर के साथ जो भी जाता है वो भी चोर ही कहलाता है। तो यहाँ पर रूट अंडर थ्री हमारा अपरिमेय है, इसलिए पूरा का पूरा हमारा क्या हो गया, अपरिमेय ही हो गया। यानी चोर के साथ गया तो भी क्या हो गया, चोर ही हो गया। इसलिए तीन का सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अपरिमेय बिल्कुल इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चार। देखिए क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर जो हमारा यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो होता है ये हमारा होता है ए बराबर होता है बी क्यू प्लस आर, और डायरेक्ट हमें दिया हुआ है। ये जो ऑप्शन नंबर बी है ये हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर माइनस होता नहीं है, इस प्रकार से माइनस और ये भागा वाला भी होता नहीं है, भागा वाला भी यहाँ पर होता नहीं है, ठीक है। तो ए बराबर बी क्यू प्लस आर इसका बिल्कुल हमारा सही आंसर हो जाएगा, ये यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम में। आगे चलें, आगे देखिए, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पांच में यहाँ पर हमें देख लीजिए, ये हमें योग दिया हुआ है और ये हमें गुणनफल दिया हुआ है और यहाँ पर हमें द्विघात बहुपद निकालना है। देखिए ये वाला जो फॉर्मूला है ना बहुत ही शानदार और जानदार फॉर्मूला है, आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ प्रेम से। हाँ, यहाँ पर आपको क्या क्या दिया है, देखिए पहले आपको योग दिया है, ठीक है, पहले योग लिखिए, योग योग बराबर कितना दिया है भाई, तो योग तीन दिया है, ठीक है। फिर गुणनफल दिया है, गुणनफल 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 कितना दिया है, माइनस दो दिया है, माइनस दो लिखिए। अब यहाँ से यहाँ पर ये जो फॉर्मूला है इसके अनुसार बैठा दीजिए, एक्स स्क्वायर है रहने दीजिए, माइनस शून्यांकों का योग, योग कितना है यहाँ पर तीन है, तीन लिखिए। फिर क्या है, गुना है, गुना लिखिए, गुना गुना क्या है, एक्स है तो एक्स कर दीजिए, प्लस है प्लस रहने दीजिए, और शून्यांकों का गुणनफल, तो शून्यांकों का गुणनफल कितना है, माइनस दो है, तो यहाँ पर माइनस दो लिख दीजिए। अब देखिए क्या हो गया, एक्स स्क्वायर माइनस तीन गुना एक्स, तीन एक्स प्लस माइनस माइनस दो, तो ये हो गया हमारा इसका फाइनल आंसर, यानी कि x square minus three x minus two कहीं पर है, देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी हमारा उसी प्रकार से है, x square minus three x minus two, option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान है, कभी भी अगर आपको इस प्रकार से योग और गुणनफल दिया रहे तो ये वाला फॉर्मूला बैठा, ये सबसे आसान तरीका, सबसे आसान कंसेप्ट है, यहाँ से आप लोग बना सकते हैं और आपको यहाँ से एक नंबर आसानी से मिल जाएगा। आगे चलते हैं, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर हमारे पास क्या है, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ये जो एक्स लाइन में केवल कटा है, एक बार यहाँ पर कटा है, एक बार यहाँ पर कटा है, एक बार यहाँ पर कटा है, यानी टोटल मिलाकर तीन बार कटा है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पर हमें एक बहुपद दिया हुआ है और इसका हमें शून्यक निकालना है। क्या है, ये हमें दिया गया है four u square plus eight u. आप देख सकते हैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चार है, यहाँ पर आठ है, यानी चार कॉमन मिल जाएगा। यहाँ पर भी यू है और यहाँ पर भी यू है, यानी आपको यहाँ से चार you common मिल जाएगा। तो चलिए फटाफट कॉमन ले लीजिए, हमने चार भी कॉमन ले लिया और यू भी कॉमन ले लिया, तो चार कॉमन आ गया। यहाँ पर you square है तो you common आ गया, तो यहाँ पर एक ठो यू बचेगा।
यहाँ पर देखिए यू का तो यू आ गया है और चार का पढ़ा में आठ के बार में है तो दो बार में है। तो एक हमारा आ गया चार यू और एक आया है you plus two. तो चलिए शून्य निकालते हैं। शून्य निकालने का मतलब क्या होता है, ये सबको क्या करेंगे, ज़ीरो के बराबर कर देंगे। तो पहला वाला क्या है, चार यू है। तो चार यू को अगर ज़ीरो के बराबर कर देंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यू बराबर हो जाएगा ज़ीरो बटा चार, यानी एक तो हमारा ज़ीरो आ गया, ठीक है। और एक यहाँ पर है you plus two है, ठीक है, क्या है, you plus two है, तो you plus two बराबर क्या करेंगे, ज़ीरो करेंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यू बराबर क्या हो गया, देखिए यहाँ पर प्लस टू है तो इधर जाने से क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। यानी यहाँ पर हमें दो तो शून्य मिला, एक हमें ज़ीरो मिल गया और एक हमें माइनस दो मिल गया, यानी एक हमें ज़ीरो मिल गया और एक हमें माइनस दो मिल गया, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ए तथा सी दोनों, ए तथा सी दोनों, कोई दिक्कत नहीं है। यानी सात का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, आगे चलिए क्वेश्चन नंबर आठ यहाँ पर देखिए क्या है। यहाँ पर हमें दो ठो समीकरण दिया हुआ है और यहाँ पर बोला जा रहा है कि ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू। तो इसमें से कौन सा कथन सत्य होगा। देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर तीन ठो पॉइंट्स लिख दिया है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका A one by A two not equal to B one by B two हो तो यहाँ पर क्या होगा, इसका मतलब होता है अद्वितीय हल। अद्वितीय हल माने होता है कि केवल एक हल। अद्वितीय हल माने क्या होता है कि केवल उसका एक ही तो हल होगा। और इसमें अगर रेखा का बात करें तो रेखा किस प्रकार से होगा, तो इसमें प्रतिच्छेदी करती हुई रेखाएँ हमें प्राप्त होंगे। अगर A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two अगर मिले तो इसमें अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, ठीक है। और इसमें जो रेखाएँ हमें मिलेंगी ये संपाती रेखाएँ होंगी, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर हमारा A one by A two बराबर B one by B two हो लेकिन not equal to C one by C two हो तो यहाँ से हमें कोई भी हल नहीं मिलेगा, यानी यहाँ पर समांतर रेखाएँ हमें मिलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है सर, समझ में आ रहा है आप लोगों को। तो यहाँ पर क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two, यानी ये वाला दिया गया है। तो ये वाला होने से क्या होता है, अपरिमित रूप से अनेक हल होता है, ठीक है, अपरिमित रूप से अनेक हल, यानी क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अनेक हल होगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर आप लोगों को देख लेना है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में यहाँ पर हमें दो समीकरण दिया गया है, एक हमें दिया गया है six x minus two y plus नौ बराबर ज़ीरो। देखिए जो x के साथ होता है ना, इसको a बोला जाता है, तो a का मान हो गया छह। Y के साथ जो होता है उसको हम लोग b बोलते हैं, लेकिन चिन्ह अगर माइनस रहेगा तो भाई माइनस को भी आपको लिखना पड़ेगा। ये जो है ये हमारा क्या हो गया, c हो गया, ठीक है, जो ऐसे रहता है उसको c बोलेंगे। ये पहला वाला समीकरण है, इसलिए इसको हम लोग वन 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 बोल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार से हमें यहाँ पर और एक तो दिया गया है, देख लीजिए क्या दिया गया है। यहाँ पर हमें दिया गया है three x minus y plus बारह बराबर ज़ीरो। एक्स के साथ जो रहता है इसको ए बोला जाता है, Y के साथ जो रहता है उसको b बोला जाता है, तो यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब यहाँ पर माइनस एक है, और यहाँ पर जो अकेला रहता है इसको c बोलते हैं। तो ये दूसरा समीकरण के लिए इस यहाँ पर इसलिए टू होगा, यहाँ पर भी टू होगा और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। देखिए इस प्रकार जब भी हमें निकालने के लिए बोलेगा, ठीक है, तो सबसे पहले हमें a one by A two निकालना है। तो ए वन का मान कितना है, छः है, और ए टू का मान कितना है, तीन है। काट दीजिए, तीन के तीन, तीन दूने छः, यानी कितना आ गया, दो आ गया। फिर हम लोग यहाँ पर निकालेंगे B one by B two, तो बी वन कितना है भाई, तो बी वन है माइनस टू, माइनस टू लिखिए, ठीक है, बी वन माइनस टू हो गया, और बी टू कितना है, माइनस वन है, तो माइनस वन लिख दीजिए, माइनस माइनस कट जाएगा तो ये भी कितना मिलेगा, दो ही मिलेगा। फिर हमें निकालना है C one by C two, तो सी वन कितना है, नौ है, नौ लिख देंगे, सी टू कितना है, बारह है, तो ये हो गया तीन तीन नौ और तीन चार बारह, तो ये आ गया तीन बटा चार। आप लोग देख सकते हैं कि ये वाला और ये वाला बराबर है, लेकिन ये वाला बराबर नहीं है, यानी इसको हम लोग लिखेंगे कि A one by A two बराबर क्या है, B one by B two, मतलब ये दोनों बराबर है और ये C one by C two के बराबर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, यानी A one by A two equal to B one by B two है और नॉट इक्वल टू क्या है, C one by C two. देखिए इस प्रकार का कंडीशन अभी मैंने आप लोगों को बढ़ाया, ये वाला देख लीजिए, ये वाला A one by A two बराबर B one by B two not equal to C one by C two अगर होता है तो इसमें कोई हल नहीं होगा और इसमें हमें समांतर रेखाएं प्राप्त होंगे, ठीक है। तो समांतर रेखा, समांतर रेखा है बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, बात समझ में आ रहा है, चलिए बहुत बढ़िया है, फटाफट कॉपी में नोट करिए, आगे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर दस को देख लेते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर दस, यहाँ पर हमें दो समीकरण दिया हुआ है और यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन को हम लोग लेंगे, एक एक करके चेक करेंगे, जिसमें हमारा वेरीफाई होगा वही हमारा फाइनल आंसर होगा। देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले दिया गया है कि x plus Y बराबर छः, ठीक है, और एक हमें दिया गया है x minus Y बराबर दो। दोनों समीकरण के लिए वह संतुलित यानी कि सेटिस्फाई होना चाहिए, तभी जाके होगा सही, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। देखिए पहला जो ऑप्शन है क्या है, चार और तीन है। इसमें आप लोग एक चीज जान लीजिए, पहला वाला जो है ये हमारा एक्स का मान है, दूसरा वाला वाई का मान, पहला वाला एक्स का मान, दूसरा वाला वाई का मान, उसी प्रकार से पहला वाला एक्स का मान, दूसरा वाला वाई का मान, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर एक्स का मान कितना है, चार है, ठीक है, और वाई का मान तीन है, और अगर हम लोग चार और तीन को जोड़ेंगे तो ये कितना आएगा, सात आएगा। ये इसके बराबर आया नहीं आया, मतलब ये हमारा आंसर नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए तो होगा ही नहीं। इसमें भी सेटिस्फाई होना चाहिए और इसमें भी सेटिस्फाई होना चाहिए, दोनों में सेटिस्फाई होगा तभी जाके आंसर होगा, नहीं तो आंसर हमारा नहीं होगा। पांच और एक को लेकर चलते हैं, चलिए देखिए पांच और अगर एक को जोड़ेंगे तो हमारा छह आएगा, मतलब इसको सेटिस्फाई कर रहा है। चलिए एक तो एक काम हुआ, इसको करके देखिए, और पांच और अगर एक को घटा देंगे तो कितना आएगा, चार आएगा, ये दो के बराबर नहीं है, मतलब ये भी ऑप्शन हमारा नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी भी हमारा नहीं होगा। दो और अगर चार को लेके चलेंगे तो दो और चार को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आएगा, छह आएगा। चलिए भाई ये वाला सेटिस्फाई कर रहा है, इसको चेक करा जाए तो दो अगर मैं अगर चार घटाएंगे तो माइनस दो आएगा, लेकिन यहाँ पर दो ही है हमारा, मतलब इसमें ये भी हमारा मैच नहीं कर रहा, मतलब ये भी हमारा नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी को देखा जाए तो चार और दो को अगर जोड़ेंगे तो चार जोड़ दो करेंगे कितना आएगा, छह आएगा। और अगर हम लोग यहाँ पर चार और दो को अगर घटा देते हैं तो दो आएगा। देख लीजिए यहाँ पर भी मिल रहा है और यहाँ पर भी मिल रहा है, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा इसका क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। इसी प्रकार से आप लोग करेंगे, देखिए बहुत ही सिंपल है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ठीक है, यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा द्विघात समीकरण है। देखिए इसका ना इजी सा फंडा होता है, एक ट्रिक होता है। चलिए यहाँ पर मैं आपको समझाता हूँ, देख लीजिए यहाँ पर जैसे, चलिए नहीं मैं आपको यहीं से समझा देता हूँ, देखिए लिखने का जरूरत नहीं है। देखिए यहाँ पर एक्स और एक्स को अगर गुना करिएगा तो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर आएगा, और इधर भी हमारा एक्स का स्क्वायर है, इधर भी एक्स का स्क्वायर है। अब देखिए ध्यान से एक्स स्क्वायर है इधर, इस ये जो एक्स स्क्वायर है अगर बराबर किधर आएगा तो क्या होगा, minus x, minus x square होगा, तो ये एक्स स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर कट जाएगा, तो इसमें स्क्वायर वाला है ही नहीं, इसमें स्क्वायर वाला बचेगा ही नहीं, मतलब ये द्विघात समीकरण हमारा नहीं होगा। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर एक्स का स्क्वायर आएगा, इधर भी एक्स का स्क्वायर है, ये एक्स का स्क्वायर जैसे इधर आएगा तो ये भी खत्म हो जाएगा, इसमें भी एक्स स्क्वायर बचेगा ही नहीं, मतलब ये भी द्विघात नहीं होगा। इसको देखेंगे, देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर है पहले से, यहाँ पर देखिए यहाँ पर जैसे ए माइनस बी का होल स्क्वायर करेंगे तो पहले तो एक्स का ही स्क्वायर आएगा ना, तो एक्स का स्क्वायर आएगा बराबर है, इसको जैसे हम लोग इधर ले आएंगे तो ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट जाएगा, खत्म, मतलब इसमें भी एक्स स्क्वायर नहीं बचेगा। लेकिन ये वाला देखिए, इसके इस साइड में देखिए यहाँ पर जैसे यहाँ पर स्क्वायर है, मतलब यहाँ पर एक्स स्क्वायर इधर मिल रहा है और इधर हमारा क्या है टू एक्स है, मतलब इसमें हमारा एक्स स्क्वायर बचा हुआ मिलेगा ही मिलेगा, इसलिए ये वाला क्या है हमारा, ये वाला हमारा द्विघात समीकरण होगा। ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल हमारा सही होगा। अगर आपको ये सब चीज मतलब जो जो चीज आपको समझ में नहीं आ रहा है आप लोग नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए और एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा हर एक चीज के लिए, एक एक करके सेपरेट सेपरेट वीडियो आएगा आप लोगों के लिए। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, यहाँ पर आपको मूलों की प्रकृति बताना है। चलिए पहले तो देख लीजिए यहाँ पर x square plus x minus एक बराबर जीरो दिया हुआ है, ठीक है, इसको पहले तुलना कर लीजिए, A x square plus B x plus C बराबर जीरो से तुलना कर लीजिए, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर मिल गया, कुछ नहीं मतलब यहाँ पर एक है तो ए का मान कितना हो गया, एक हो गया। एक्स एक्स मिल गया, कुछ नहीं मतलब यहाँ पर एक है तो बी का मान कितना हो गया, एक हो गया, और सी के सेंटर में कितना है, माइनस एक है, तो सी बराबर कितना हो जाएगा, माइनस एक हो जाएगा। देखिए जब भी मूलों की प्रकृति या फिर मूल का अस्तित्व निकालना है तो सबसे पहले आपको निकालना पड़ता है B square minus four A C, ये आपको निकाल देना है। तो बी स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर हो जाएगा, कर दीजिए, माइनस फोर ए सी, तो ए का मान एक और सी का मान माइनस एक, तो यही हो गया एक और ये हो गया माइनस एक, तो एक का स्क्वायर एक हो गया और देखिए माइनस माइनस प्लस हो गया और चार एक चार हो गया, तो चार और एक कितना हो गया, पाँच हो गया। देखिए जब भी ये हमारा क्या आता है, धनात्मक संख्या आता है, देखिए ये पॉजिटिव आया, धनात्मक संख्या आया, तो कभी भी अगर धनात्मक होगा ना तो इसमें क्या होगा, हमें इसमें क्या होगा, जो मूल होगा वो हमें वास्तविक मिलेगा और अलग अलग मिलेगा, वास्तविक मिलेगा और अलग अलग मिलेगा। अलग अलग को हम लोग बोल सकते हैं, बराबर बराबर भी बोल सकते हैं और असमान भी बोल सकते हैं। मतलब इसमें क्या होगा, जो मूल मिलेगा हमें वास्तविक मिलेगा और अलग अलग मिलेगा, यानी वास्तविक मिलेगा और असमान मिलेगा। ये ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगर आपका बी स्क्वायर माइनस चार ए सी बराबर अगर आपका जीरो आ जाता है तो इसमें क्या होगा, मूल जो होगा ये मूल हमें वास्तविक मिलेगा और बराबर बराबर मिलेगा, यानी कि समान समान मूल मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, बराबर बराबर मूल मिलेगा। कब, जब हमारा B square minus four A C बराबर जीरो आए तब।
और अगर b square minus four A c अगर प्लस वाला आ जाता है तो मूल तो वास्तविक होगा, लेकिन ये अलग अलग होगा। और अगर हमारे पास b square minus four A c का मान अगर माइनस में आ जाता है, ऋणात्मक में अगर आ जाता है, नेगेटिव में अगर आ जाता है, तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई वास्तविक मूल हमें प्राप्त नहीं होगा। बात क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है? चलिए आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए। क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पर हमें दिया गया है, क्या है कि दो भिन्न वास्तविक मूल होंगे। दो भिन्न वास्तविक मूल कब होता है भाई? मैंने आप लोगों को अभी बताया कि जब b square minus four A c का मान क्या होता है, हमारा धनात्मक होता है, प्लस वाला जब होता है तभी हमें दो वास्तविक मूल मिलता है और भिन्न भिन्न अलग अलग मिलता है। तो देखिए ये धनात्मक होगा, इसका मतलब क्या है कि ये जीरो को मार देगा, ये जीरो को मार देगा, यानी b square minus four A c क्या होगा, ये हमारा जीरो से बड़ा होगा, यानी b square minus four A c क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा। इस प्रकार का जहां पर भी सिंबल है ये हमारा सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, b square minus four A c, ठीक है, जीरो से बड़ा वाला जो है यही इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में यहाँ पर हमें दिया गया है कि x square minus x plus three बराबर जीरो दिया गया है। इसको तुलना करिए तो a x square plus b x plus c बराबर जीरो से तुलना अगर करते हैं तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर मिल गया, तो ए के सेंटर में कुछ नहीं है, मतलब यहाँ पर एक है। एक्स एक्स मिल गया तो बी के सेंटर में क्या है, तो यहाँ पर माइनस एक है, और सी के सेंटर में कितना है, सी के सेंटर में थ्री है। फॉर्मूला हमें पता है b square minus four A c होता है, तो बी बी कितना है, माइनस एक है, तो माइनस एक का स्क्वायर हो जाएगा, फिर माइनस फोर ए सी, तो ए हो गया एक और सी हो गया तीन, तो यहाँ पर हो गया एक और ये हो गया हमारा तीन, कोई दिक्कत नहीं है। माइनस एक का स्क्वायर क्या होगा, एक हो जाएगा, माइनस चार तीन बारह, बारह एक बारह, ठीक है, तो एक माइनस बारह करेंगे कितना होगा, माइनस ग्यारह हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगला हमारे पास क्या है, ये तो एक डेफिनेट मतलब एक फॉर्मूला है, ठीक है। देखिए ए एन का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, A one plus N minus one into D, ये होता है फॉर्मूला। इस फॉर्मूला को ऐसे भी लिखा जाता है, ए वन के बदले आप यहाँ पर ए भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो A plus N minus one into D, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है। क्वेश्चन नंबर सोलह में यहाँ पर हमें तीसवां पद निकालना है। देखिए पहला पद यहाँ पर ए वन दिया हुआ है, कितना है, ए वन हमें दस दिया हुआ है, ए टू हमें दिया गया है कितना, सात दिया गया है। डी निकाल सकते हैं तो A two minus A one हो जाएगा सूत्र, सात माइनस दस हो जाएगा यानी कि माइनस तीन हो गया, ठीक है। यहाँ पर हमें तीसवां पद निकालना है, यानी कि ए तीस निकालना है। देखिए जितना भी पद निकालना हो ना, आप क्या करिएगा, जैसे ए तीस निकालना है, पहले तो ए वन लिख दीजिए, पहले ए वन हर एक बार में पहले ए वन लिख देना है, और यहाँ पे जैसे तीस है तो तीस में एक घटा दीजिए तो कितना आएगा, उनतीस डी आएगा। जैसे मान लीजिए अगर आपको ए पचास निकालने के लिए बोला जाए तो पहले तो आप लोगों को ए वन लिख ही देना है और पचास में घटा दीजिए तो कितना होगा, फोर्टी नाइन यानी कि उनचास होगा, तो उनचास डी इस प्रकार से आप लोगों को लिख देना है, एकदम आसान है। तो ए तीस हमको बोला था, ए वन हमने अपने से लिखा और तीस में एक घटा दिया तो उनतीस डी आ गया। अब देखिए ए वन, ए वन कितना है, दस है, तो दस लिख देंगे, जोड़ उनतीस का उनतीस और डी का मान कितना है यहाँ पर माइनस तीन है, तो गुना क्या कर देंगे, माइनस तीन कर देंगे। अब देखिए ये हो जाएगा हमारा दस का दस प्लस माइनस माइनस, अब देखिए तीन ना में सत्ताईस के साथ हाथ में रहा दो, तीन दूनी छः और दो आठ, यानी कि दस माइनस सतासी यानी कि माइनस सतहत्तर आ जाएगा और ये हो जाएगा इसका फाइनल आंसर, यानी कि सोलह का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारे पास क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, यहाँ पर देखिए हमें ए वन दिया हुआ है, ए वन दिया है कितना, तीन दिया है, ए टू हमें दिया हुआ है आठ, डी आप लोग आसानी से निकाल सकते हैं, डी क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा हमारा, डी हो जाएगा हमारा A two minus A one, यानी कि आठ माइनस तीन बराबर पाँच हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि का कौन सा पद अठहत्तर है, तो हम लोग मान लेते हैं कि माना, माना एनवा पद जो होगा, एनवा पद जो होगा, माना एनवा पद अठहत्तर है। हम लोग मान लेते हैं कि जो इसका एनवा पद होगा वही अठहत्तर होगा, और एनवा पद को हम लोग ए एन बोलते हैं। एनवा पद को क्या बोलते हैं, ए एन, यानी ए एन का मान यहाँ पर कितना आ गया, अठहत्तर आ गया। अब ए एन का फॉर्मूला हमें पता है क्या होता है कि A one plus N minus one into D बराबर क्या हो जाएगा, इधर अठहत्तर हो जाएगा। अब यहाँ पर वैल्यू बैठाइए, ए वन, ए वन कितना है, तीन है, तो तीन लिख देंगे, जोड़ एन माइनस वन और डी, डी का मान कितना है, डी का मान है यहाँ पर पाँच है, तो पाँच लिख दीजिए, बराबर क्या हो गया, अठहत्तर हो गया। चलिए आगे का काम करिए, तीन का तीन हो गया, प्लस का प्लस पाँच गुना एन, तो ये क्या हो जाएगा, पाँच एन हो जाएगा, माइनस पाँच के पाँच हो जाएगा, बराबर क्या हो गया इधर अठहत्तर हो गया। अब आगे चलिए यहाँ पर देखिए, अब देखिए जैसे कि यहाँ पर तीन है और यहाँ पर माइनस पाँच है, ठीक है, तो ये पाँच एन तो पहले का रहेगा ही, तो तीन माइनस पाँच कर देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा, तो माइनस दो बराबर क्या हो गया, अठहत्तर हो गया, ठीक है। अब देखिए पाँच एन का पाँच एन हो गया, ये अठहत्तर का अठहत्तर, ये माइनस दो है, इधर जाने से क्या हो जाएगा, प्लस दो हो जाएगा। अब देखिए क्या हो गया, ये पाँच एन का पाँच एन, अठहत्तर और दो कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। यहाँ से हम लोग एन निकाल सकते हैं, तो एन बराबर क्या हो जाएगा, अस्सी बटा पाँच हो जाएगा, तो पाँच एक पाँच सोलह पचे अस्सी, यानी एन का मान कितना आ गया, एन का मान आया सोलह, यानी कि सोलहवां पद का यहाँ पर बात हो रहा है कि जो सोलहवां पद होगा वो हमारा अठहत्तर होगा, यानी सत्रह का सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर अठारह क्या है। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएँ, जो भी समरूप त्रिभुज का जो संगत भुजा होता है वह क्या होती है, तो समानुपाती होती है। अठारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 19। देखिए इस प्रकार का जब भी अनुपात अगर भुजा का अनुपात दिया रहे तो क्षेत्रफल का अनुपात कैसे निकालिएगा, जैसे यहाँ पर चार है, यहाँ पर अनुपात नौ है, तो आपको इसका स्क्वायर कर देना है, चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, और नौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा, ठीक है। ये भुजा का अनुपात दिया था तो ये हमारे क्षेत्रफल का अनुपात निकल गया, यानी कि सोलह अनुपात इक्यासी। एक भी ऑप्शन है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, देखिए अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आए ना तो हमेशा उसका आंसर नब्बे डिग्री ही होगा, क्योंकि इस प्रकार का जो कंडीशन होता है ये पाइथागोरस का जो प्रमेय होता है, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर जो लंब स्क्वायर, उसी से ये हमारा सेटिस्फाई होता है। एक्चुअल में हम लोग करते क्या है कि जो इसमें बड़ा है, इसमें बड़ा कौन है भाई देख लीजिए, तो बड़ा है इसमें बारह, तो बारह को आप लोग क्या करिए एक साइड में लिख दीजिए जो कर्ण का काम करेगा, और जैसे जो छोटा छोटा उसको दोनों तरफ लिख दीजिए। जैसे यहाँ पर क्या है सिक्स रूट अंडर थ्री है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, और यहाँ पर सिक्स है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए। तो बारह का स्क्वायर करेंगे तो एक सौ चालीस होगा, इसका अगर स्क्वायर करेंगे देखिए क्या छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस, और रूट अंडर तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा तीन हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ छः का स्क्वायर क्या हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा। यहाँ पर तीन चौका अठारह के आठ, हाथ मेरा एक, तीन तीन और एक दस हो गया, ठीक है, प्लस क्या हो गया छत्तीस हो गया, इधर हमारा एक सौ चालीस हो गया, इधर तो एक सौ चालीस है ये है, एक सौ आठ और छत्तीस का जोड़ेंगे क्या हो जाएगा एक सौ चालीस हो जाएगा। देख लीजिए दोनों मिल गया।
और इस प्रकार से जब दोनों मिल जाएगा तो ये हमारा क्या होता है, समकोण त्रिभुज होता है। क्योंकि समकोण त्रिभुज का ही हमने फॉर्मूला लगाया है कि कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होता है, आधार स्क्वायर जोड़ लंब स्क्वायर बोलिए या फिर लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, जो सबसे बड़ा वाला होगा ना उसको एक तरफ लिखिए और जो दो छोटा छोटा होगा उसको स्क्वायर करके प्लस करके इस प्रकार से करिए। अगर दोनों तरफ अगर मिल जाता है तो हमारा यहाँ पर आंसर कितना होगा, नब्बे डिग्री होगा। तो बीस का यहाँ पर सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो गया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हमारे पास क्या है। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, यहाँ पर हमें दूरी निकालना है। मूल बिंदु से एक बिंदु दिया हुआ है, जैसे मान के चलिए मूल बिंदु है, ठीक है, ये मूल बिंदु हो गया और यहाँ पर हमें कोई एक पॉइंट पी दिया गया है, ये मूल बिंदु ओ है और ये हमें कोई यहाँ पर एक बिंदु पी दिया गया है। तो मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो जीरो होता है, आप सभी को पता है, और इसका यहाँ पर निर्देशांक दिया गया है तीन कॉमा चार, ठीक है। इसका फॉर्मूला हमें पता है, देखिए यहाँ पर ये होता है एक्स वन, ये होता है वाई वन, ठीक है, ये होता है हमारा एक्स टू, ये होता है वाई टू। दूरी सूत्र जो होता है, दूरी सूत्र हमें पता है, दूरी सूत्र बराबर रूट अंडर होता है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर करना क्या है, एक्स टू कितना है यहाँ पर तीन है, तो तीन लिखिए माइनस एक्स वन कितना है जीरो है, तो जीरो इस प्रकार से स्क्वायर कर दीजिए। फिर वाई टू कितना है चार है, चार लिखिए, माइनस वाई वन कितना है जीरो, तो इस प्रकार से आप लोग इसको कर लीजिए। अब देखिए तीन माइनस जीरो करेंगे क्या होगा, तीन का स्क्वायर हो जाएगा, चार माइनस जीरो करेंगे क्या होगा, चार का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, अब देखिए तीन का अगर स्क्वायर करते हैं तो यहाँ से हमें नौ मिलेगा और चार का अगर स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से सोलह मिलेगा, तो सोलह न कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस यानी कि वर्गमूल पाँच, तो पाँच मात्रा इसका आंसर हो जाएगा इस प्रकार से। कोई दिक्कत नहीं, बात समझ में आ रहा तो इक्कीस का सही उत्तर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर सी यानी कि पांच मात्रा इसका सही आंसर हो गया। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस बहुत ही सिंपल है, जैसे यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है, एक पॉइंट दिया गया हमें दो और पाँच, क्या है दो और पाँच दिया गया है, और एक हमें दिया गया है चार और सात। इसमें करना क्या है देखिए ध्यान से, इसका पहला वाला पॉइंट और इसका पहला वाला पॉइंट, जब भी आपको मध्य बिंदु निकालने के लिए बोला जाए ना, बहुत ही आसान है, मध्य बिंदु इसी फॉर्मूला से आप लोग निकालिएगा। क्या करना है, इसका जो फर्स्ट वाला है, फर्स्ट में इसका क्या है दो है, लिखिए, इसका फर्स्ट में क्या है चार है, लिखिए, फिर इसको दो से भागा दे दीजिए। फिर इधर आइए, इसके लास्ट में कौन है पाँच है, पाँच लिखिए, इसके लास्ट में कौन है सात है, सात लिखिए, और इसको भी दो से भागा दे दीजिए। अब इसको सॉल्व करिए, दो और चार कितना हो जाएगा छः बटा दो हो जाएगा, पाँच सात कितना हो जाएगा बारह, बारह बटा दो हो जाएगा, काट दीजिए कटेगा तो दो के दो, दो तीन छः और दो के दो, दो छः के बारह, यानी कि तीन और छः आ गया, तीन और छः आ गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर बाईस का सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर, देख लीजिए हमारे पास क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है, और ये हमारा एक त्रिकोणमिति का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए जैसे यहाँ पर हमें दिया गया है टू साइन ए बराबर साइन टू ए, देखिए एक फॉर्मूला होता है, ये टू साइन ए है रहने दीजिए, साइन टू ए का होता है टू साइन ए और कॉस ए, क्या होता है टू साइन ए और कॉस ए। तो देख लीजिए आप लोग यहाँ पर जैसे टू साइन ए और यहाँ पर भी टू साइन ए कट जाएगा, तो इधर कुछ नहीं बचेगा, मतलब एक बचेगा तो एक बराबर क्या आएगा कॉस ए आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया कॉस ए बराबर क्या आ गया ए, ए कॉस ए बराबर कितना आ गया एक आ गया। अब देखिए कॉस ए रहने दीजिए और एक, कॉस कितना का वैल्यू एक होता है, तो याद रखिएगा कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू कितना होता है एक होता है। यहाँ से कॉस कॉस कट जाएगा तो ए बराबर कितना यहाँ पर मिलेगा, तो ए बराबर मिलेगा जीरो डिग्री, ए बराबर कितना डिग्री मिलेगा? ज़ीरो डिग्री। तो तेईस का हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए, आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर हमें दिया गया है कि कॉस 48 डिग्री माइनस साइन बयालीस डिग्री। मैंने आप लोगों को एक फॉर्मूला पढ़ाया था, आप चाहे इसको बदलिए चाहे आप इसको बदलिए। अगर आप लोग इसको बदलना चाहते हैं, जैसे कॉस अड़तालीस रहने दीजिए माइनस साइन बयालीस, यानी देखिए साइन थीटा का मैंने आप लोगों को फॉर्मूला बताया था, साइन थीटा का क्या होता है, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा होता है। क्या होता है, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा होता है। तो ये साइन थीटा के रूप में है, ठीक है, यानी साइन थीटा का काम कर रहा है बयालीस, तो इसके लिए फॉर्मूला हो जाएगा कॉस नब्बे माइनस थीटा। तो कॉस नब्बे का नब्बे माइनस थीटा, थीटा हम क्या लिख देंगे, बयालीस हम लोग लिख देंगे अभी तत्काल के लिए। तो कॉस अड़तालीस का अड़तालीस हो गया माइनस कॉस नब्बे में अगर बयालीस जाए तो यहाँ पर क्या बचेगा, अड़तालीस बचेगा। तो कॉस अड़तालीस कॉस अड़तालीस खत्म, क्या बचा, ज़ीरो। बात समझ में आ रहा है। तो चौबीस का यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ज़ीरो इसका आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की ओर चलते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस हमारे पास क्या है। यहाँ पर हमें दिया गया है कि साइन ए बराबर दिया गया है तीन बट्टा पाँच। साइन ए बराबर क्या दिया गया है, तीन बट्टा पाँच दिया गया है। एक फॉर्मूला होता है कॉस ए का, कॉस ए का फॉर्मूला क्या होता है, root under one minus sine square A, ये होता है सूत्र। इस सूत्र को अगर आप लोग जानते हैं तो आप लोग आसानी से बना लेंगे। अगर ये सूत्र नहीं जानते हैं, जो आप लंब कर्ण आधार का जो सूत्र जानते हैं, जैसे साइन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटी कर्ण होता है, तो उस फॉर्मूला से भी आप लोग बना सकते हैं, आपका जो भी मर्जी है। तो हम लोग इसी से बना लेते हैं, एक का एक माइनस साइन, साइन का साइन ए का वैल्यू कितना, तीन बटा पाँच, यहाँ पर स्क्वायर में, तो ये स्क्वायर में कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है। ये रहने देते हैं हम लोग, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा, नीचे कुछ नहीं तो एक मान लीजिए। अब आगे चलिए देखिए, एक और पच्चीस का लॉस कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर भिन्न का घटाव करेंगे तो पच्चीस माइनस नौ हो जाएगा, तो पच्चीस में नौ हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह बट्टा पच्चीस, तो सोलह का क्या हो गया, सोलह का हो गया हमारा चार और पच्चीस का हो गया पाँच, यानी कि चार बट्टा पाँच, यानी कि पच्चीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि चार बट्टा पाँच इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस हमारे पास क्या है, धरती पर एक मीनार उधरवादर खड़ी है, ठीक है। धरती पर मान के चलिए कोई एक ये मीनार है, एक बिंदु जो मीनार के पाद बिंदु से पंद्रह मीटर दूरी है, दूर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, तो मीनार की ऊंचाई ज्ञात करिए, ठीक है। देखिए पाद बिंदु का बात हो रहा है, मतलब ये जो नीचे वाला जो होता है ना, ये नीचे वाला इसी को बोला जाता है पाद बिंदु, ठीक है। ये हमें दिया गया है पंद्रह मीटर और ये हमें यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, निकालने के लिए, ये हमें निकालने के लिए बोला जा रहा है। यहाँ पर ये तो समकोण होगा ही होगा, और यहाँ पर देखिए कोण हमें कितना दिया गया है, यहाँ पर हमें कोण दिया गया है साठ डिग्री का, कोण कितना डिग्री का दिया गया है, साठ डिग्री का यहाँ पर कोण दिया गया है, कोई दिक्कत कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मतलब ये वाला और ये वाला दिया गया है, यानी देख लीजिए आप लोगों को यहाँ पर एक तो ये आप लोगों का लंब होता है, तो लंब आप लोगों का यहाँ पर गिवन है, ठीक है, और एक आप लोगों का आधार गिवन है। एक्चुअली लंब निकालना पड़ेगा, लेकिन अभी जिक्र किसका किसका हो रहा है, तो एक लंब का जिक्र हो रहा है और एक आधार का जिक्र होता है, जिक्र हो रहा है। तो देखिए जो हम लोगों ने जो पढ़ा है छह formula, sine cos tan cot sec cosec, इसमें देखिए कि लंब और आधार किसमें होता है, तो भाई टेन में होता है, टेन में होता है, ठीक है, टेन, ठीक है। आप देख लीजिए जैसे फॉर्मूला आपको पता होगा लाल बटा कोका, लाल बटा कोका, ठीक है। तो देखिए इसमें लंब और आधार इसमें होता है, लंब और आधार इसमें होता है, यानी कि टेन में होता है। तो टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा आधार हो जाएगा। टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा आधार हो जाएगा।
अब देखिए ध्यान से, टेन थीटा तो टेन का टेन रहने देते हैं और थीटा का मान यहाँ पर कितना है, साठ है, तो साठ लिख लेते हैं। लंब जो कि हमें यहाँ पर निकालना है, छोड़ दीजिए, रहने दीजिए, लंबा रहने दीजिए, ठीक है। और आधार, आधार कितना है यहाँ पर पंद्रह है, तो पंद्रह लिख देंगे। अब देखिए टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है, देखिए टेन ज़ीरो डिग्री का मान ज़ीरो, ज़ीरो डिग्री का मान ज़ीरो होता है, ज़ीरो तीस, ठीक है, फिर पैंतालीस साठ, तो इसके लिए होता है ज़ीरो, इसके लिए होता है one by root under three, इसके लिए होता है वन और इसके लिए होता है रूट अंडर थ्री, कुछ इस प्रकार से होता है। तो देखिए यहाँ पर टेन साठ डिग्री है तो टेन साठ डिग्री का मान यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर रूट अंडर थ्री हो जाएगा, तो रूट अंडर थ्री हो गया, बराबर क्या हो गया, यहाँ पर लंब हो गया और यहाँ पर हमारा पंद्रह हो गया। कुछ नहीं तो एक मान लीजिए यहाँ पर, तो एक गुना लंब क्या हो जाएगा, यहाँ पर लंब हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर पंद्रह गुना रूट तीन, तो पंद्रह रूट तीन हो जाएगा। यानी यहाँ पर देख लीजिए पंद्रह रूट तीन है कहीं पर भी, बिल्कुल है, छब्बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पंद्रह रूट तीन इसका आंसर सही हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को आप लोग किस प्रकार से बनाएँगे। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि हमें एक त्रिभुज पी क्यू आर दिया गया है, तो हमने यहाँ पर पी क्यू आर एक बना लिया, यहाँ पर क्यू क्या है, समकोण है, तो क्यू हमने यहाँ पर एक समकोण दे दिया। अब हमें यहाँ पर पी क्यू दिया है तीन सेंटीमीटर, तो पी क्यू में हमने यहाँ पर तीन सेंटीमीटर लिख दिया। एक हमें पी आर दिया हुआ है छह सेंटीमीटर, तो पी आर में भी हम लोगों ने छह सेंटीमीटर लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर देखिए जो हमारा नाइन पॉइंट वाला जो कंसेप्ट होता है ना, तो यहाँ पर आप लोगों को कोई दो भुजा दिया रहेगा, एक तो लंब आधार दिया रहेगा, लंब कर्ण दिया रहेगा, कर्ण आधार दिया रहेगा, आधार कर्ण दिया रहेगा, आधार लंब दिया रहेगा, मतलब कुछ भी यहाँ पर क्या होगा, हमें कोई दो मतलब यहाँ पर भुजा का जिक्र होगा, उसी के अकॉर्डिंग हम लोग काम को करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि ये कोण आर है, इसको हम लोगों ने क्या किया, थीटा मान लिया, इसको क्या किया हम लोगों ने, थीटा मान लिया। अब देखिए यहाँ पर एक तो हमें यहाँ पर लंब मिल रहा है और यहाँ पर हमें कर्ण मिल रहा है, तो लंब और कर्ण के लिए हम लोग क्या करते हैं, किसमें जाएँगे, साइन घर में जाएँगे, क्योंकि साइन में हमारा क्या होता है, लंब और कर्ण होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या कि साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, लंब बटा कर्ण हो जाएगा। लंब में यहाँ पर हमारा ये वाला हो गया, यानी कि पी क्यू हमारा लंब हो गया, कर्ण में हमारा पी आर हो गया, तो कर्ण हम लोगों ने पी आर को दे दिया। साइन थीटा का साइन थीटा हो गया बराबर पी क्यू, पी क्यू कितना है, तीन है, तो तीन हमने दे दिया। पी आर कितना है, छह है, तो हमने छह दे दिया। अब देखिए तीन के तीन, तीन दूनी छह, ये तो कट जाएगा, तो एक बटा दो आया, तो साइन थीटा बराबर यहाँ पर एक बटा दो आया, तो साइन थीटा बराबर यहाँ पर साइन तीस डिग्री का मान एक बटा दो होता है, यहाँ से साइन साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो थीटा बराबर कितना मिला यहाँ पर तीस डिग्री मिला, तो थीटा बराबर तीस डिग्री, यानी कि कोण आर जो है वो कितना है, तीस डिग्री है। कोण आर देखिए, कोण आर कहने का तात्पर्य क्या होता है, कोण आर जैसे अगर आप लोग कह रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, देखिए कोण आर का तो ये बात हो रहा है, ये तो बीच में रहेगा, और ये जो पी और ये जो क्यू है, ये दोनों को आप लोग कहीं भी लिख सकते हैं। अगर आप यहाँ पर पहले पी लिख देते हैं बाद में क्यू लिख देते हैं तब भी सही है, अगर आप यहाँ पर पहले अगर क्यू लिख देते हैं बाद में पी लिख देते हैं तब भी यहाँ पर क्या है, सही है, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पर बताया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए कि कोण आर का मान कितना आ गया, तीस डिग्री आ गया है। अब ये हुआ कोण आर, ये हुआ कोण आर, इसके इधर एक डंडी गया है, इसके इधर एक डंडी गया है, एक तो हमारा पी वाला है, एक तो हमारा क्यू वाला है, ठीक है। इसलिए हमने इसको पी आर क्यू का नाम दे दिया और तीस डिग्री कर दिया। ये यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया। अब देखिए ये हमारा नब्बे डिग्री है, ये हमारा नब्बे डिग्री है, ये हमारा क्या है भाई, यहाँ पर ये हमारा नब्बे डिग्री हो गया और ये जो पी आर क्यू आया है, ठीक है, पी आर क्यू ये कितना डिग्री का आया है, तीस डिग्री का आया है, तीस डिग्री का आया है। अब देखिए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो होता है एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो ये नब्बे हो गया, तीस हो गया, कितना हो गया एक सौ बीस, तो ये ज़ाहिर सी बात है कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, तब ना हमारा एक सौ अस्सी डिग्री हो गया। तो देख लीजिए परीक्षा में कभी कभार क्या होगा कि कोण क्यू पी आर पूछा जाएगा, या फिर कभी कभार क्या होगा कोण पी आर क्यू भी पूछा जा सकता है। तो दोनों का मैंने आप लोगों को कंसेप्ट बता दिया कि आप लोगों को कैसे क्या करना है। तो यहाँ पर देखिए कोण पी आर क्यू का यहाँ पर आंसर कितना आ जा रहा है, तीस डिग्री आ रहा है, और कोण क्यू पी आर का यहाँ पर आ रहा है साठ, कोई दिक्कत नहीं है, साठ डिग्री आ रहा है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस हमारे पास क्या है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है कि एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएँ हो सकती है। तो एक वृत्त की अनंत स्पर्श रेखाएँ हो सकती है, यानी कि अपरिमित रूप से अनेक स्पर्श रेखाएँ होंगे। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या है देख लीजिए कि पांच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त, यहाँ पर हमारे पास कोई एक वृत्त है और इसका जो त्रिज्या दिया गया है कितना, यहाँ पर देख लीजिए पांच सेंटीमीटर इसका त्रिज्या दिया गया है। के बिंदु P पर स्पर्श रेखा PQ, यहाँ पर एक बिंदु हमारे पास P है और यहाँ पर एक स्पर्श रेखा क्या है PQ है। केंद्र O से जाने वाली एक रेखा में बिंदु Q पर इस प्रकार मिलती है कि OQ बराबर 12 सेंटीमीटर, मतलब यहाँ पर देखिए O हो गया और यहाँ पर ये Q हो गया, तो यहाँ से लेकर OQ जो है ये हमारा कितना है 12 सेंटीमीटर है। यहाँ पर हमें PQ की लंबाई ज्ञात करनी है, मतलब ये जो PQ है ये वाला हमें निकालना है। देखिए ये हमारा एक समकोण त्रिभुज है, जहां पर ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा लंब हो जाएगा, ठीक है, ये बड़का जैसा है, ये हमारा कर्ण हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा भाई, आधार हो जाएगा। यानी यहाँ पर हमें आधार निकालना है, ठीक है, कर्ण हो गया 12 सेंटीमीटर, लंब हो गया 5 सेंटीमीटर और आधार निकालना है। पाइथागोरस का प्रमेय हमें पता है, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर जोड़ लंब स्क्वायर। तो कर्ण कितना है 12, तो 12 का स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर रहने देते हैं, यही निकालना है, प्लस लंब है 5 तो 5 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर 144 बराबर आधार स्क्वायर जोड़ 5 का स्क्वायर 25, ये प्लस 25 को इधर ले आते हैं तो माइनस पच्चीस हो जाएगा, 144 में 25 जाएगा तो 119 बचेगा, तो 119 बराबर आधार स्क्वायर हो गया, तो आधार स्क्वायर बराबर 119, तो आधार बराबर जैसे स्क्वायर उधर जाने से क्या हो जाएगा रूट हो जाएगा, तो रूट अंडर 119 यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तीस देख लेते हैं। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये भी आप लोगों का एक्सरसाइज एक्सरसाइज आप लोगों का 10.2 का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में एक चित्र दिया हुआ रहता है, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को चित्र नहीं दिया गया है। तो सबसे पहला बात तो आप लोगों को चित्र को खुद से ही जानना पड़ेगा, खुद से ही आप लोगों को चित्र को बनाना पड़ेगा, तब जाके आप लोग इस क्वेश्चन को बना पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, एक्चुअल में दिखा देता हूँ कि आप लोगों का जो चित्र था ना, किताब वाला ही यहाँ पर मैंने फोटो ले लिया है, आप लोग देख लीजिए। इसका जो चित्र होगा ना, कुछ इस प्रकार से इसका चित्र होगा, इसका आकृति कुछ इस प्रकार से होगा। और यहाँ पर देखिए बोल दिया गया है, यहाँ पर पी ओ क्यू हमें 110 डिग्री दिया गया है और यहाँ पर हमें कोण पी टी क्यू यानी कि कोण पी टी क्यू यानी ये वाला हमें निकालना है। आपको पता है किस प्रकार से निकालते थे, कैसे निकालते थे भाई, तो ये तो 110 डिग्री है, ये वाला हमारा होता है 90 डिग्री का।
ये वाला भी होता है हमारा नब्बे डिग्री का। तो ये नब्बे हो गया, ये नब्बे हो गया, ये एक सौ दस हो गया और ये हमें निकालना है। और ये हमारे क्या एक चतुर्भुज है, चतुर्भुज के चारों कोनों का योग कितना होता है? 360 डिग्री। तो चलिए जोड़िए ना सबको, एक नब्बे हो गया, ये 110 हो गया, चलिए इसको भी लिख लेते हैं, ये हमारा कितना हो गया? नब्बे हो गया। और ये हमारा जो निकालना है ये हमारा क्या है, कोण पी टी क्यू है, तो लिख देते हैं कोण पी टी क्यू बराबर कितना हो गया? 360 डिग्री। चलिए जोड़ लीजिए, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी हो गया और ये एक सौ दस है, जोड़ लीजिए तो जीरो हो जाएगा, आठ आठ एक नौ हो जाएगा, दो दो सौ नब्बे हो जाएगा, यानी दो सौ नब्बे जोड़ कोण पी टी क्यू हो गया बराबर तीन सौ साठ डिग्री। ठीक है, अब देखिए कोण पी टी क्यू बराबर तीन सौ साठ डिग्री, साठ डिग्री हो गया और यहाँ पर प्लस दो सौ नब्बे है, इधर जाने से माइनस दो सौ नब्बे हो जाएगा। अब देखिए तीन सौ साठ में अगर दो सौ नब्बे जाएगा तो कितना बचेगा, सत्तर बचेगा, तो सत्तर डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे तो इसको याद रख लेते हैं, इस क्वेश्चन को इतना बार बनाते हैं ना कि उन लोग अपने खोपड़ी में इसको घुसा लेते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, डायरेक्ट आंसर पे टिक कर देते हैं, बनाते भी नहीं है। तो आप लोग भी जान लीजिए कि इसका आंसर कितना होगा, सत्तर डिग्री होगा। आप लोग भी डायरेक्ट मार दीजिएगा अगर परीक्षा में ये वाला क्वेश्चन आ जाता है तो। ठीक है, लेकिन प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस जब तक नहीं करेंगे तब तक होगा नहीं। आगे आप लोगों को सब्जेक्टिव वाला भी कंप्लीट सॉल्यूशन मैं आपको बहुत ही जल्द दे दूंगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टी वन बहुत ही आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर साठ डिग्री केंद्रीय कोण दिया है, यानी कोण का मान दे दिया है साठ डिग्री, और यहाँ पर त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर दिया है। यहाँ पर हमें त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालना है। कोण दिया है, कोण को हम लोग थीटा बोलते हैं, थीटा हमारा साठ डिग्री है, ठीक है। और यहाँ पर त्रिज्या कितना है, चौदह सेंटीमीटर, यानी कि आर हमारे पास चौदह सेंटीमीटर है। और त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल का सूत्र होता है थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर, इसका सूत्र होता है। थीटा का मान साठ है तो हमने लिख दिया, तीन सौ साठ का तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटा सात, आर स्क्वायर, आर, आर का मान कितना है चौदह, तो स्क्वायर है यानी चौदह गुना चौदह हो गया। अब देखिए एक जीरो एक जीरो कट गया, छह के छह, छह चौके छत्तीस कट गया, फिर सात के सात, सात दूने चौदह, फिर दो के दो, दो तीन छह, यानी नीचे हमारा क्या बचा, नीचे हमारा तीन बचा और ऊपर में बाईस, बाईस और चौदह बचा है, बाईस और चौदह बचा है। गुना करिए, चौदह दूना अट्ठाईस के आठ हाथ में रहा दो, चौदह दूना अट्ठाईस और दो तीस, तो यहाँ पर तीन सौ आठ बटा तीन हो गया, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर हो गया। कोई दिक्कत नहीं है, बात समझ में आ रहा है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, अभी देखिए यहाँ पर मैंने आप लोगों को जो त्रिज्याखंड का जो फॉर्मूला बताया ना, थीटा बटा तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर, इसी से रिलेटेड ये वाला है। मतलब यहाँ पर थीटा की जगह पे पी डिग्री दिया है, मतलब थीटा की जगह पे क्या लिख देना है, पी लिख देना है। थीटा हो गया बटा तीन सौ साठ डिग्री, फिर क्या होता है पाई आर स्क्वायर, पाई का पाई और आर, आर यहाँ पर देखिए बड़ा हाथ का आर दिया है, तो बड़ा हाथ का यहाँ पर आर का स्क्वायर। तो देख लीजिए कौन वाला ऑप्शन सही होगा। तो अगर आप लोग यहाँ पर देखें तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर पाई आर स्क्वायर पी है, तो पाई आर स्क्वायर पी और नीचे तीन सौ साठ, तो नीचे तीन सौ साठ, ये वाला सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या है, देखिए कि दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः उन्नीस सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर है।
उस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी जिसकी परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। देखिए जो पहला वाला वृत्त है इसको हम लोग आर वन इसका त्रिज्या मान लेते हैं, ये जो दूसरा वाला वृत्त है इसके त्रिज्या को हम लोग are to मान लेते हैं, और इसके परिधि और इसके परिधि को जब जोड़कर एक मतलब नया वृत्त यहाँ पर बनता है, जो बड़का सा जो वृत्त होगा उसके त्रिज्या को हम लोग बड़ा हाथ का आर मान लेते हैं। तो देखिए ये आर वन हो गया, उन्नीस सेंटीमीटर हम लोगों ने लिख दिया, ये are to हो गया तो नौ सेंटीमीटर हम लोगों ने लिख दिया। और जो बड़ा वाला जो वृत्त बनेगा जिसको हम लोग यहाँ पर टू पाई आर लिखा, और ये जो टू पाई आर हो, ये जो टू पाई आर है ये बड़े वाले वृत्त का परिधि है, और ये किसके योग के बराबर है, तो आर वन वाले वृत्त के और are to वाले वृत्त के योग के बराबर है, परिधि के योग के बराबर है। तो देखिए यहाँ पर टू पाई आर बराबर क्या हो गया, यहाँ पर पहला वाला जो वृत्त है उसका परिधि और जो दूसरा वाला वृत्त है इसका परिधि। अब देखिए यहाँ पर भी टू पाई है, यहाँ पर भी टू पाई है, तो हम लोगों ने क्या किया, टू पाई कॉमन ले लिया, टू पाई कॉमन ले लिया तो यहाँ पर आर वन बचा और यहाँ पर are to बचा, कोई दिक्कत नहीं है। अब two pi r two pi r हो गया, टू पाई टू पाई हो गया, आर वन का मान यहाँ पर उन्नीस है उन्नीस बैठा दिया, are to का मान नौ है हमने नौ बैठा दिया। अब देखिए यहाँ से क्या हो गया, टू पाई और टू पाई खत्म हो गया, तो आर बराबर क्या बचा, उन्नीस प्लस नौ बचा, ठीक है, तो उन्नीस प्लस नौ बचा, तो उन्नीस और नौ को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। ऑप्शन एक भी है, बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, अट्ठाईस सेंटीमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस देख लेते हैं, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कि सबसे बड़े बांस की लंबाई बताइए जो एक 12 मीटर लंबे, 9 मीटर चौड़े तथा 8 मीटर ऊंचे कमरे में रखी जा सकती है। देखिए मान के चलिए ये हमारा कमरा है, ये हमारा क्या है, कमरा है। तो कमरा में जो सबसे जो सबसे जो लंबा जो एरिया होता है, जो जगह होता है, ये वाला विकर्ण से लेकर ये वाला विकर्ण जो होता है ना, ठीक है, ये वाला सबसे ज्यादा होता है, या फिर आप इसको भी बोल सकते हैं, ठीक है, मतलब जो विकर्ण वाला होता है ये सबसे ज्यादा होता है। विकर्ण वाला मतलब ये कोना से लेकर ये कोना, या फिर बोलिए ये कोना से लेकर ये कोना, ये जो जगह होता है ना सबसे बड़ा होता है, यानी जिसको हम लोग विकर्ण बोलते हैं। तो मतलब यहाँ पर आपको विकर्ण निकाल देना है। तो चलिए निकाल देते हैं बांस, बांस के अधिकतम लंबाई के लिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, विकर्ण निकाल देंगे। तो root under L square plus B square plus H square हो जाएगा। एल का मान बारह है तो बारह का स्क्वायर, बी का मान नौ है तो नौ का स्क्वायर, एच का मान आठ है तो आठ का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, नौ का स्क्वायर इक्यासी, आठ का स्क्वायर चौंसठ, सबको जोड़ेंगे तो कितना आएगा दो सौ नवासी, और इसका वर्गमूल करेंगे तो सत्रह मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या है, देखिए शंकु की ऊंचाई दिया हुआ है, एच दिया है बारह सेंटीमीटर, व्यास दिया है, डी दिया है दस सेंटीमीटर, तो हमने लिख दिया आर बराबर होता है डी बटा दो, यानी कि दस बटा दो, दो के दो पच्चीस दस, यानी कि पांच सेंटीमीटर आ गया। यहाँ पर आर, आर भी मिल गया, एच भी मिल गया, तो एल बराबर होता है root under R square plus H square, तो आर है हमारे पास पांच, तो पांच का स्क्वायर, और यहाँ पर एच है हमारे पास बारह, तो बारह का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर पच्चीस, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, पच्चीस और एक सौ चौवालीस जोड़ेंगे तो एक सौ उनहत्तर आएगा, और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल कितना आएगा, तेरह आएगा। कोई दिक्कत नहीं है, पैंतीस भी क्लियर हो गया, यानी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस को चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, यहाँ पर मॉडल बनाने वाली मिट्टी से ऊंचाई 24 सेंटीमीटर और आधार की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर वाला एक शंकु बनाया गया है। मतलब अगर हम लोग शंकु के लिए देखें, यहाँ पर शंकु के लिए बात करते हैं, शंकु के लिए, शंकु के लिए तो शंकु के लिए यहाँ पर एच कितना दिया है, 24 सेंटीमीटर दिया है, और यहाँ पर आर कितना दिया है, 6 सेंटीमीटर दिया है।
एक बच्चे ने इसे गोले के आकार में बदल दिया। देखिए था तो शंकु, लेकिन उसको गोले के आकार में बदल दिया गया। तो अब यहाँ पर गोले की त्रिज्या क्या होगी, ये चीज हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो गोले का त्रिज्या को हम लोग बड़ा हाथ का आर मान लेते हैं, गोले वाले को क्या मान लेते हैं, बड़ा हाथ का आर मान लेते हैं। देखिए पहले वो क्या था, शंकु का ही तो मिट्टी, देखिए जितना मिट्टी था, जितना मिट्टी शंकु के टाइम में था उतना ही मिट्टी गोले के टाइम में है, मतलब मिट्टी में तो कोई अंतर नहीं हुआ, जितना पहले था उतना ही है मिट्टी। यानी पहले मतलब इसमें बोल सकते हैं कि गोले का जो आयतन है वो शंकु के आयतन के बराबर होगा, क्योंकि देखिए जितना सामान था सामान उतना ही है, खाली यहाँ पर शेप को चेंज कर दिया गया। पहले शंकु था तो अब उसको गोला बना दिया गया। तो गोले का आयतन बराबर क्या हो जाएगा, शंकु का आयतन। गोले का आयतन का सूत्र होता है four by three pi r cube. गोले के त्रिज्या को हमने यहाँ पर बड़ा हाथ का ले लिया, ठीक है। और जो शंकु का आयतन है ये होता है one by three pi r square h. और यहाँ पर देखिए शंकु के लिए हमने यहाँ पर आर को ले लिया है, मान ही लिया पहले से, एच भी हमने यहाँ पर लिख ही दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप लोगों का पाई और पाई कट जाएगा, ये तीन और ये तीन भी हमारा कट जाएगा। तो यहाँ से हमारा क्या क्या बच के रहा, देखिए फोर यहाँ पर आर क्यू बचा और इधर हमारा बच के रहा आर स्क्वायर एच बच के रहा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये हमारा आर क्यू हो जाएगा। अब ये जो आर स्क्वायर एच है ये तो हमारा ऊपर में रहेगा और ये जो चार है ये हमारे कहाँ पे आ जाएगा, नीचे में आ जाएगा। अब ये r square r r square यानी छह का स्क्वायर यानी छह गुना छह हो जाएगा, ठीक है। और एच, एच कितना भाई, तो चौबीस है, तो चौबीस यहाँ पर हम लोग लिख देंगे, बटा यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। ये हमारा आर का क्यू हो गया, तो चार के चार, चार छह के चौबीस, ठीक है। तो आर क्यू बराबर कितना हो गया यहाँ पर, ये हो गया हमारा छह गुना छह गुना छह हो गया। अब देखिए यहाँ पर तीन है, इसका मतलब क्या है, ये जब इधर जाएगा तो यहाँ पर तीन आए घुस जाएगा यहाँ पर, तो छह गुना छह गुना छह यानी घनमूल आ गया। तो तीन तो मिलने से एक तो बाहर आता है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, छह इसका आ जाएगा आंसर, यानी छह कहीं पर है, बिल्कुल छह सेंटीमीटर इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा छह सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या है, देखिए ये तो एक संबंध है, एक मतलब आप लोगों के एग्जाम में डायरेक्ट एक फॉर्मूला दिया है, तो इसका ये वाला सही हो जाएगा कि तीन गुना माध्यक बराबर बहुलक जोड़ दो माध्य होता है, ये इसका सही हो जाएगा। सैंतीस का ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस, देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या है कि वर्ग अंतराल एवं संचय बारंबारता के बीच खींचे गए आलेख को क्या कहते हैं, तो इसको तोरण बोला जाता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है, तो ऋणात्मक संख्या कभी भी प्रायिकता नहीं होगा, याद रखिए। उनचालीस का यहाँ पर सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यहाँ पर हमें पीई दिया है जीरो पॉइंट जीरो पांच और यहाँ पर हमें ई नहीं की प्रायिकता निकालना है, ठीक है। तो देखिए पी ई नहीं का प्रायिकता निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक में क्या करेंगे, पीई को घटा देंगे, एक में क्या करेंगे, पीई को घटा देंगे, यानी कि वन माइनस जीरो पॉइंट जीरो पाँच, ठीक है। तो ये हमारा कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा जीरो पॉइंट नौ पाँच आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने आप लोगों को बहुत ही सिंपल तरीके से चालीसों के चालीस क्वेश्चंस को बताया। शायद आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वाकई में वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। सब्जेक्ट का भी वीडियो आप लोगों को बहुत ही जल्द मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।